चुम ने रज़त दलाल को सिखाया एक टेबल वाला गेम जियां दोस्तों बिग बॉस 18 के लाइफ इड में फिलहाल रज़त दलाल भाई एक बच्चे की तरह एक गेम खेलते हुए नजरा जिया दोस्तों बीच में एक टेबल रखा हुआ था और उस पर हाथ रखके रज़त चारो तरब रज़त दलाल को चारो तरब गोल गोल घुमना था और ये वाला गेम सिखाया है चुम ने जहांपर चुम भाई आज पूरे गेम वाले मोड में है वो तरह तरह के नए नए गेम स्ट्राइ कर रही घर के अलग-अलग मेंबर्स के साथ और फिलाल में वो रज़ दलाल को चैलेंज देती है बीच में ये टेबल रखा हुआ है रज़त जी आपको इस पर हाथ रखना है और इसके चारो तरब गोल गोल घुमना है हाथ उपर उठना नहीं चाहिए और प्लस में टेबल भी गोल गोल घुमना नहीं चाहिए और जब रज़त दलाल इस चीज ऐसके बाए चाहत सो रही है और उधर एल्ष कॉस्टिक जो है वह भी सो रही है और तभी बिग बास को पता चल जाता है कि घर के जो वो सो रहे और फिर बिग बॉस का मुर्गा बोल उठता है और फिर चाहत पांडे और एली स्कॉसिक की नींद जो है वो तूट जाती जिया दोस्तों फिलाल में घर के अंदर रजद दलाल और चुम और कसिस कपूर मिलकर एक गेम खेलने की प्लान कर रहे और वो है एटलस वा फिलाल आपका कहाना चाहोगा पूरी अपडेट पर कमेंट करके जरू बताइएगा लाइफ इट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लीजिएगा